हलो एर्यवान वेलकर बैग अगें तो स्टैंडर्ट सेवन्त में हमने जो लेशन स्टार्ड किया है इस के ओपर लास्ट वीडियो में हमने पायते गुरस थेनम देखा था और एक्सराइज तो आज हम देखेंगे कुछ वर्ट प्रॉब्लेम जो बेस है और पाइटागोरस थेरों सो लेट स्टार्ट नौ तो इस तरह से राइट एंगल ट्राइंगल है और इस राइट एंगल ट्राइंगल का हमें हाइपोट्यूनियूस दिया है जाट इस 25 सेंटीमिटर देख्ट आप बाकी जो दो बच्चे हुए साइड रहते हैं उन में से एक बेस होता है और एक परपेंडिकुलर तो आप इन दोनों में से कोई भी एक साइड आप यहां पे 15 सेंटीमिटर ले सकते हो तो मान लो कि हमने बेस 15 सेंटीमिटर ले लिया तो हमें थर्ड साइड करने है तो अब थर्ड साइड हमें फाइड करने के लिए हमें पाइटागरोस थेरम का यूज़ करना है आपको फिगर ड्रॉआ करके इसको ने मिल करके यहां पे लिखने की कोई यरोत नहीं है आप डारेक्ट लिख सकते हो हाईपोटेनी इस इकल तो जो दिया है हुओ और जो पिवर 50Cm कमा ,,,,, we will take here base is equal to 15Cm,therefore we will write now by Pythagora theorem अब पाइफ़ागोरस थेरम आपको पता है क्या है हाइपोटेनुस स्क्वेयर एक्वल टू बेस्क्वेयर प्लस पर्पेंडिकुलर स्क्वेयर perpendicular, we will remove it now, perpendicular square, okay, so this तरह से हमारा formula है, so obviously variable को रहा है, hypertony is 25, so 25 square equal to basis 15 square, plus we will write perpendicular square as it is, perpendicular as it is, now square of 25 is 625, equal to, यहां पे 15 का square है, 15 का square 225, okay, और नहीं तो आप यहां पे साइड में आप इसका square करके देख सकते हो, 15 multiply 15, 75 is a 5, carry 7, 15 on the 15, or 7, 22, so 225, plus यहां रिकेंगे आप पर्पेंडिकुलर square, अब आपको हमें तो थर्ड साइड हैं पर्पेंडिकुलर find करना है, तो हमें यहां पे squares को हटाना है, तो सबसे बिले आपके आपके रोट 225 को लेके जाओ, तो ट्रांस्वस करेंगे, so you get therefore, पर्पेंडिकुलर square, पर्पेंडिकुलर square equal to 625 minus 225, that is, is equal to 400, अब आपको पता है, 400 is a square of 20, so we will write it as 20 square, अब देपो दोना type में square और square आपको चैसको चैसको कर लो, so you get, चैसको के से होता है, by taking square root of both sides, so you will get पर्पेंडिकुलर equal to, पर्पेंडिकुलर equal to 20, अब यहां यहां पे centimeter, so we will write here, centimeter, अब प्वेंडिकुलर यहां पूचायता, length of 3rd side is 20 centimeter, got it, next question we will see, question number 6, a man goes 10 meter due east and then 24 meter due north, how far is he from the starting point, तो क्या होता है, कि एक, यहां पे मान लोग की एक person है, ठीक है, इसको हम नाम देजिए starting point यह, ठीक है, अब यह 10 meter east की तरफ गया, तो मान लोग की इस side में east 10 meter आया, इस तरह से, तो B तक आया, 10 meter, ओके, अब, then 20 meter due north, और 24 meter गया north की तरफ, हैने उपर के side में, तो यहां पे मान लोग की यहां पे वो 24 meter आया, और यहां पे नाम देजिए हमने point C, तो यहां तक आ गया है, वो 24 meter, ठीक है, अब हमें क्या कुश्चे पुचा है, how far is he from the starting point, तो starting point तो यह था, ओके, so this is a starting point, और फिर वो गया north की तरफ, फिर वहां east की तरफ और वहां से गया north की तरफ, अब हमें पुचा है, कि starting point से वो अभी कितने दुरी पर है, तो यह find करना है, याने हमें इस तरह से, इस distant को एक तरह से find करना है, और इसको किस तरह से find कर सकते हैं हम, उसको अभी देखेंगे, ठीक है, तो इसको find करने के लिए, अब आप देखो कि यहां से यहां तक आया भी, यहां से इस तरह मुझ गया, यहां भी बन गया right angle, तो हमें अगर यह find करना है, तो हमें अगर यह find करना है, ठीक है, तो इसको solve करने के लिए, हम यहां पर रिखेंगे, let a be, let a be starting point, ठीक है, अब question में हमें जिस तरह से पुछा है, तो उस तरह से हमें यहां पर distance show किया है, so, a be equal to 10 meter, and b c equal to 24 meter, और हमें find करना है, a c, so we will write here, a c equal to question mark, और यह जो triangle है, this is a right angle triangle, so we will write here, in triangle a b c, which angle is 90 degree, angle b equal to 90 degree, और यहां पर हमें hypotenuse point करने के लिए, pythagoras theorem को यूज करना है, so we will write here, therefore, by pythagoras theorem, pythagoras theorem, we will get here, hypotenuse square, hypotenuse कोना है, a c, तो रिखें कि हम a c square, equal to, base square, base कितना है, 10 meter, so we will write here, a b square, plus perpendicular कर, और perpendicular कोना है, b c, so we will write here, b c square, now we will put two values, a b is, 10, so we will write 10 square, and b c is 24, so we will write here, 24 square, square of 10 is 100, and square of 24, on behalf of side me, is gonna say 5 not currently, so 4 x 4 x 16 x 6, carry 1, 4 x 2 x 8, plus 1, 9, 2 x 4 x 8, 2 x 2 x 4, 7, or here, 5 x 76, अब दोनों के आड करो, so you will get here, 676, अब हमें तो सिर्फ, a c की value find करने है, यहाँ से square हटाना है, तो square हटाने के लिए, आप देखो, 676 किसका square है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ side में इसका square root find करेंगे, उसके लिए यह methodize 676 लिखा, right to left आपको दो-दो डिजिट के group बनाने है, तो first digit is of 76, आप दुसरा तो दो डिजिट का बनता नहीं, तो एक डिजिट का लेंगे, ठीक है, अब आपको रेखना कि यह जो 6 है, पहला group, वो किसका square है, या किसके square के दिजिट के, तो अगर आप 2 का square करते हो, तो 4 आता है, 3 का square करते हो, तो 9 आता है, तो 3 का square तो नहीं ले सकते हैं, हम लेंगे 2 का square, इसलिए यहाँ लिखा हमने 2 और 2 यहाँ पर भी लिखेंगे, तो 2 तो जा 4, अब यह जो 2 है, इसमें आपको add करना है, तो इस तरह से, अब 2 और 2 होगे, 4 आपको थोड़ा जगा छोड़के यहाँ पर लिखना है, तो 6 मानस 4 होगे, 2 और यहाँ पर यह pair ले ली, 76 as it is, अब आपको क्या करना है कि 4 के सामने ऐसी नमबर लिखो, जिसको उसी से multiply करने के बाद, हमें 276 मिलना चाहिए, तो उसके लिए आप यहाँ पर जोगे, इनिल प्लेस पर 6 है, तो 4 इंटू 4 अगर करोगे, तो 16 में 6 आता है, ठीक है, यहाँ 6 इंटू 6 करोगे, तो 36 में भी 6 आता है, मतलब यहाँ पर आतो हम 4 ले सकते हैं, यहाँ भी 6 ले सकते हैं, तो पहले 4 लेते हैं, तो 4 लिया, यहाँ पर 4 लेंगे, 4 पर जा 16 जा 6, carry 1, 4 पर जा 16 प्लस 1 हो गया, 17, तो 117 ने बहुत ही small number हो जाईगे, तो हम उसके लिए आप यहाँ पर क्या करते हैं, लेते हैं, 6 लेते हैं, यहाँ पर भी 6 लेंगे, तो चलो 6 इकजा 36 जा 6, carry 3, 6 फोर्जा 24, और 3 होगे 27, तो यहाँ पर नम्मर आगे 6, तो यहाँ पर भी 6 लेना है, और यह answer जो आगे 276 यहाँ पर लिख लेंगे, अब यह जो 6 आईए, इसमें आपको add करना है, तो विलाट यह 6, अब प्रोसेस यहाँ पर complete हो गाई, 6, 6, 12, the 2, carry 1 और यहाँ पर हो गया 5, अब यह जो number आती है, यह जो answer आए, यहाँ पर 26 का double है, अब यहाँ पर हम लिखेंगे, 676 is square of 26, अब यह कोई दोनो साइज में square है, उसको remove कोईगे, अब हमें लिखना है, अब क्या पुचरदा, हर यह रिखें ह में हर हैंगे, अब मान लो कि यह एक प्लेन ग्राउंड है ठीक है इस प्लेन ग्राउंड पे दो पोल है यूनो एलेक्रिक पोल है यहां पर एक लेते हैं हम इस तरह से यह खाये पोल और इसको नाम देते हैं हम यह अ उसको लेंग्ध है 14 पार इफ डर्ट नाम दुसरा है 14 मिटर इसको ले लेते हैं 14 मिटर और दूसरा पूल यहां पर इस तरह से ले लेते हैं और यह हो गया नाम इसका CET और इसको यह हो गया लेग 9 मिटर था तो इस तरह से दो पूल अप्राइट standing way, if the distance between their feet is 12 मिटर, तो this is your feet, ओके और यह दोनों पूल का जो distance है, that is 12 मिटर, अब question क्या है, find the distance between their top, तो this is a top of these two poles, so we have to find the distance between these two poles, तो top का distance हमें इस तरह से यह वाला find करना है, अब यह किस तरह से find करना है, उसको भी देख लेते हैं, अब यह जो दो पूल है, CD और यह भी, यह दोनों पूल parallel है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, कि यह point, मत्तला इस तॉप से इस पूल के उपर, अगर आप यहाँ पी इस तरह से perpendicular ड्रा करेंगे, ओके, तो we will get here a triangle, and this triangle is right angled triangle, क्योंकि यहाँ से यह perpendicular हमने ड्रा किया, इसको नाम देदे हैं हम E, ओके, तो C E is perpendicular on AB, अब आपको अगर यह E मिल गए, और C E मिल गए, तो आप AC को find कर सकते हो, अगर आप गौर से देखो, तो यह जो है, B, D, C, E, यह जो quadrilateral है, यह quadrilateral, कौन से टैक को quadrilateral बन जाएगा, तो यह बन जाएगा rectangle, ओके, तो यह जो 40 मिटर है, यह तो 40 मिटर यहाँ से यहाँ तक का distance है, ओके, और आप अगर देखोगे, तो CD will be equal to BE, ठीके, तो CD अगर 9 मि से 9 को अगर मानस कर दो, तो आपको यह ही मिल जाएगी, जो रहेगी 5 मिटर, और B, D will be equal to C, तो यह 12 है, तो यह 12 है, तो यह 12 है, तो आपको यह सी आशनी से मिल जाएगी, अब इसको लिखना कैसे है, तो first we will write, A, B and C, D are two poles, ओके, so we write here, A, B and C, D are two poles, जो भी हम डाग्राम रिकालते हैं, उसके हमें आपको इंफरमेशन देनी होती है, so we write here, A, B is equal to 9 meter, sorry, A, B is equal to 14 meter, and C, D is equal to 9 meter, और उन दोनों का जो distance है, B, D, is the distance between their feet, and B, D is distance, BD is distance between their feet, between their feet, और BD कितना है, BD is equal to 12 meter, and we have to find distance between their top, that is A, C, okay, so we write, A, C is the distance between their top, A, C is the distance between their top, अब इर तोप का distance फाइं करने के लिए, सबसे बाइए तो हमने पर्पेंदिकुलर द्रा किया, C, पर्पेंदिकुलर ओन, A, B, तो पर्पेंदिकुलर ओन, A, B, ओके, तो पर्पेंदिकुलर द्रा करने के वाज़े से, यहाँ पी जो rectangle form हो गया है, उसमें हम लिख लेते पहले हैं, ठीके, इन rectangle, इन rectangle, D, C, E, B बोलो या D, B, E, C बोलो, ठीके, तो उल्राइटे इन rectangle, D, C, E, B, क्या सेम यहाँ पे DC equal to BE DC equal to BE equal to 9 meter and second is BD equal to CE BD equal to CE equal to 12 meter so अब हमें find करना है सबसे पहले AE therefore we will write AE equal to AB AE that is equal to 14 minus अब यहाँ पे देखो AE अगर find करना है तो AB मैंसे BE को find करना है AE को नहीं so we'll write here BE that is 9 and equal to 5 meter तो हमें यही distance है यही मिल गया है 5 meter और यहीज़ C distance है वो भी मिल गया है 12 meter then we will find EC distance therefore we will write in triangle ACE angle अब यहाँ अगर करना हमें 3 letters मिल गया है angle AEC angle AEC equal to 90 degree therefore we will write by Pythagoras Theorem Pythagoras Theorem Pythagoras Theorem we will get AC square equal to CE square plus AE square means hypotenuse square equal to base square plus perpendicular square now we will put values so we will get here 12 square plus 5 square here will be 144 plus 25 that is equal to 169 and you know that 169 is a square of 13 therefore we will get here AC square equal to 13 square therefore AC equal to 13 so unit is meter so we will write here meter तो आपको last answer लिकना है therefore the distance between the top is 13 meter what is X-ray question number 13 ABC is an isoscellus right triangle तो सबसे पहले हम यहाँ पे isoscellus right triangle निकाल दे isoscellus मतलब ऐसा triangle जिसके 2 side equal है और right triangle means उसका एक angle 90 degree है अब यहाँ पहला है कि right angle at point C है तो सबसे पहले हम यहाँ पी इस तरह से एक right triangle draw करते हैं तो यह this is a right isoscellus right triangle और इसको नाम दे दे आप सबसे पहले तो C और यहाँ पी दिखा दे है 90 degree अब जो बागी की 2 point है एक रहेगा A और दूसरा रहेगा B ठीक है अब 2 side कोई से इकोल रहेंगे हाइपोटीनिस के साब तो कोई भी side इकोल नहीं रहेंगे it means that A C और B C is same the question is that हमें प्रूव करना है A B square इकोल तो twice A C square तो right angle triangle तो सबसे पहले तो हम प्रूव करेंगे मतलब यूस करेंगे Pythagoras theorem कर so we will write here okay so solution लिपो या proof लिपो so in triangle in triangle A B C angle C equal to 90 degree and A C equal to B C okay अब therefore we will write by Pythagoras theorem by Pythagoras theorem we will get Pythagoras theorem क्या है hypotenuse square equal to B square plus perpendicular square hypotenuse is the A B so we will write here directly A B square plus sorry A B square equal to B C square plus A C square अब यहां पर आप देखो B C और A C दोनों सेम है या तो आप B C की जग़ A C लिखो या A C की जग़ B C लिखो लेकिन आपको जो प्रूव करना है उसमें A C दिया है तो हम लिखेंगे B C की जग़ A C so A C square plus A C square अब इसका आप reason लिख सकते हो B C equal to A C that is equal to 1 A C square or 1 A C square that is equal to 2 A C square अब हमें जो प्रूब करना था वो प्रूब हो गया so right here hence A B square equal to 2 A C square प्रूब इस तरह से ये प्रूब हो गया now we will see one hot question hot question में question number 3 number 1 triangle A B C is an equilateral triangle तो एक triangle सबसे बढ़े हम ड्रौब कर लेते है जो है equilateral triangle तो इस तरह से ये होया equilateral triangle एन जिसके all sides are of same length so this, this and this all sides are same from A तो इसको नाम दे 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 हम A, B and C so from vertex A and altitude A D is drawn so vertex A से जब altitude draw करेंगे तो उसके opposite side जो है B C उसके उपर altitude आएगा so we will draw here altitude in this way and here will be right angle and we will take here point D so A D is altitude on side B C find the measure of angle B A D तो B, A और D तो इस angle का हमें measure find करना है तो कैसे find करना है जब देखते हैं so we will write here in triangle A, B, C अब triangle A, B, C equilateral triangle है तो तीनो side same रहेंगी therefore we can write A, B equal to B, C equal to A, C जब तीनो side same होते हैं मतलब equilateral triangle में तीनो side same हैं तो उसके तीनो angles भी same रहेंगें और हर एक angle का measure होता है 60 degree so we will write here therefore angle A equal to angle B equal to angle C equal to हो गया 60 degree each angle is 60 degree अब यहाँ पर गौर से लखो यह जो A, D है perpendicular B, C so we will write here A, D perpendicular B, C तो यह जो angle हो गया this angle is of 90 degree क्योंकि हम वहले इस triangle का लेंगे क्योंकि हम यह angle find करना और यह angle आता है इस triangle में A, B, D मे तो हमें चाहिए यह वाला angle so we will write here angle A, D, B equal to 90 degree अब आपको पता है angle sum property of triangle जिसमें तीर angle की addition होती है 90 degree so we will write here in triangle अब इस triangle का नाम है A, B, D in triangle A, B, D by angle sum property of triangle angle sum property of triangle we will get sum of three angles so sum of three angles में पहरा तीर angle यह हो गया और इसका इसका नाम लेते से में आपको three letters में लिखना है so we will write here angle B plus इसका नाम तीर इसमें B, A, D angle B, A, D plus इसका नाम है angle A, D, B यह पिलिको B, D, A so we will write here angle A, D, B equal to we have 180 degree obviously इसका नाम लेते से लेते से angle B की वाई आमा है 60 degree so we will write here 60 degree plus angle B, A, D की वाई आई आई we will write it as it is plus angle A, D, B की वाई आई 90 degree that is equal to 180 degree of 60 plus 90 is 150 so therefore we will write here angle B, A, D plus equal to 180 degree of 150 degree ko transpose kuro therefore you will get angle B, A, D equal to 180 degree minus 150 degree that is equal to 30 degree so हमेचो angle P, A, D that will be 30 degree got it